तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studywithyogesh में। उत्तराखंड आर्थिकी यानी उत्तराखंड की जो आर्थिकी है, स्पेशली जो सरकार ने पिछले वर्ष जो मतलब लास्ट ईयर था उसमें जो आपका आर्थिक सर्वे निकाला। हालांकि जो R O A R O के एग्जाम होंगे या अपर P C S lower P C S आगे, उसके लिए तो मैं नई आर्थिक जो सर्वे आएगा सरकार का बजट सेशन अब आने वाला है वो करा दूंगा, बट एटलीस्ट पटवारी, क्योंकि कई डेटा ऐसा होता है बच्चों जो चेंज नहीं होता, यानी बहुत ज़्यादा उसमें डिफरेंस नहीं आता लगभग, क्योंकि आंकड़े तो पूछेगा नहीं, लेकिन ये पूछ सकता है कि सबसे ज़्यादा सबसे कम, ये इस टाइप की चीज़ें अक्सर पूछता आया है एग्जाम में। और आर्थिक सर्वे यानी इकोनॉमिक सर्वे आप किसी भी एग्जाम में जाइए, मतलब भारत सरकार को एग्जाम कराती है, लाइक यूपीएससी को एग्जाम कराए, बैंकिंग के सेक्टर में देखो, एसएससी के सेक्टर में देखो, स्टेट गवर्नमेंट्स के एग्जाम देखो, तो सबसे जो मतलब महत्वपूर्ण चीज होती है वो होती है आर्थिक सर्वे, इकोनॉमिक सर्वे, क्योंकि वो हर डिपार्टमेंट का एक प्रकार से क्या होता है उसमें लेखा जोखा होता है कि डिपार्टमेंट वाइज चीज़ें क्या हो रही हैं, किस डिपार्टमेंट में कौन सी स्कीम चल रही है, किस डिपार्टमेंट ने क्या अचीव किया, तो उसी के आधार पर, क्योंकि वो सरकारी आंकड़े हैं, उसी के आधार पर आपका एग्जामिनर भी जानता है। बस एग्जामिनर को ये पता होना चाहिए कि हाँ यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पूछे जाते हैं उसको तो पता ही होगा, लेकिन कई लोग वहां तक पहुंच नहीं पाते हैं, मतलब वो उतना ध्यान नहीं देते हैं कि ये चीजें भी उनको वही बस बाज बहादुर चंद और अपने आप में पंवार वंश और कत्यूरी, इन्हीं को रटना होता है। लेकिन ये क्वेश्चन ना ट्रेडिशनल हो गए बच्चों, ये परंपरागत हो गए, परंपरा के आधार पर चली आ रही कुछ चीज़ें हैं, पुराने क्वेश्चन हो गए हैं। उत्तराखंड का इतिहास ही कितना पढ़े, झील नदियां ये वो कितना पढ़े, थोड़ा सा, क्योंकि जो बेसिक क्वेश्चन है वो तो सबको आ रहे हैं। आप देखना चालीस नंबर का अगर उत्तराखंड आता है तो तीस क्वेश्चन तो लगभग हर कोई बच्चा कर लेता है, लेकिन सात आठ क्वेश्चन जो होते हैं वो जो लीक से हटके होते हैं, जो आपकी पहुंच से बाहर होते हैं, वहां तक आप नहीं पहुंच पाते। सबसे बड़ा इश्यू यहाँ पे आता है, ठीक है। तो हम लोगों को मैंने, क्योंकि जीएस की चार क्लासेस बची हैं पटवारी से पहले, ध्यान से सुनना, ठीक है, वो मैं पूरा करा दूंगा, वो लगभग आपका मान के चलिए सात आठ तक पूरा हो जाएगा, ठीक है। तीन चार क्लासेस, दो तीन क्लासेस इकोनॉमी सर्वे के आधार पे, यानी जो सरकारी आंकड़े होंगे, जैसे एक क्लास करा दी, एक आज होगी, और इसके अलावा एक आध करंट अफेयर, इतना मैं पटवारी के एग्जाम तक पहुंचा दूंगा आपको, ठीक है। उसके अलावा चूंकि जो डीप वाली क्लास है वो आएगी सैटरडे संडे फिलहाल के लिए, जब तक कि आपका पटवारी का एग्जाम नहीं हो जाता तब तक की सैटरडे संडे। साइंस की क्लास भी आपकी सैटरडे संडे और एक आध क्लास बीच में, यानी हफ्ते में दो तीन क्लासेस पटवारी के एग्जाम तक आ जाएंगे। मतलब अभी तक बारह को पटवारी ना, तो तीन चार क्लासेस मैं साइंस की देने की पूरी कोशिश करूंगा। उसके बाद पटवारी का जैसे एग्जाम हो जाता है तो क्योंकि पटवारी वाले बच्चे भी फिर आ, कई लोग ऐसे होंगे जो कनिष्ठ सहायक की तैयारी करेंगे, तो कनिष्ठ सहायक के लिए उनको भी साइंस पढ़नी, तो वो भी उनको ज़्यादा बर्डन ना हो सडनली आठ दस पंद्रह वीडियो रख के, तो कोई फायदा नहीं है। तब तक जो कनिष्ठ सहायक वाले हैं अपनी तैयारी आप लोग, क्योंकि देखो सारी चीज़ें कराई गई हैं, हिंदी मैंने आपको बता दिया, कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिलेबस में उतना ही दिया है। पॉलिटी का फोल्डर बना हुआ है, हिस्ट्री जो फैक्ट के आधार पे वो फोल्डर बना हुआ है, इसके अलावा ज्योग्राफी का फोल्डर बना हुआ है, तो आपका उससे काम बन जाएगा। और इसके अलावा आप लोग लूसेंट के आधार पर पढ़ते जाइए तो कनिष्ठ सहायक के लिए काफी है। करंट अफेयर मैं आपको दूंगा, ठीक है, रीजनिंग भी दूंगा मैं आपको। देखें उत्तराखंड आर्थिकी के अंदर हम देखते हैं बच्चों कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, क्योंकि ये आर्थिक सर्वे, इकोनॉमी सर्वे है। एक कुछ क्वेश्चन इसमें आपको मैं रिपीट हो सकते हैं कि कुछ क्वेश्चन रिपीट हो जाएं जो मैंने आपको विंसर ईयर बुक में कराए थे, लेकिन क्योंकि इकोनॉमी सर्वे में वो महत्वपूर्ण फैक्ट मिले आपको। तीन चीजें आपको पता होंगी। पहला क्वेश्चन देखो, मौसम संबंधी पूर्वानुमान तंत्र हेतु डॉपलर की स्थापना कहां पर की गई है, ठीक है। देखो उत्तराखंड में, पूरा लिखना, उत्तराखंड में मौसम पूर्वानुमान हेतु, मौसम संबंधित पूर्वाना पूर्वानुमान पूरा लिखना है, ठीक है। उत्तराखंड में मौसम संबंधित पूर्वानुमान हेतु, पूर्वानुमान हेतु, ठीक है, पहले ही अनुमान, पूर्वानुमान हेतु डॉपलर की स्थापना कहां की गई है? तीन जगह पर, ठीक है, डॉपलर स्थापित किए गए बच्चों, तीन जगह किए हैं। ये मैं नहीं बता रहा, सरकार के आंकड़े बताते हैं। एक तो सबसे पहले आपको पता होगा मुक्तेश्वर में स्थापित किया, लगभग कहीं 2020 में ही, मैंने पहले भी कराया था, ठीक है, मुक्तेश्वर में। इसके अलावा एक कराया जा रहा है सुरकंडा में, ये भी हो गया शायद, सुरकंडा देवी मंदिर, ठीक है, सुरकंडा के पास। और एक कराया जा रहा है लैंसडाउन में, यानी तीन जिलों में लैंसडाउन। एक तो आपका हो गया नैनीताल जिला, एक हो गया टिहरी जिला और तीसरा हो गया पौड़ी जिला, ठीक है। यहाँ पर आपका मौसम के पूर्वानुमान हेतु डॉपलर की स्थापना की गई, ये मैं आपको पहले बता भी चुका हूं, ठीक है। इसके अलावा वर्ष 2021-22 का लिखना है, ऐसे लिखना वर्ष, क्या पता इस बार डेटा पूछ दे आपसे, 2021-22। अर्थव्यवस्था में तीन क्षेत्रक होते हैं, मैंने हालांकि पहले भी कराया है क्वेश्चन, इसको फिर से समझना। तीन क्षेत्र, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक। तो इस बार हो सकता है कि आपका एग्जैक्ट डेटा पूछे, यानी मैं जो करा रहा हूं वो समझना, ठीक है। वर्ष 2021-22 लिखो आप लोग इसी तरीके से, इसमें अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्रों का योगदान लिखना, ठीक है। उत्तराखंड का है, ठीक है, अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्रों का योगदान, के तीन क्षेत्र, यानी अर्थव्यवस्था के बच्चों जो तीन प्रमुख क्षेत्र हैं, एक को बोलते हैं प्राथमिक क्षेत्र, ठीक है, प्राथमिक, इसमें क्या बता रहा हूं वो देखना है, ठीक है। एक को बोलते हैं द्वितीयक क्षेत्र या विनिर्माण क्षेत्र, एक को बोलते हैं तृतीयक क्षेत्र, सेवा क्षेत्र, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, सेवा क्षेत्र भी बोलते हैं, और इसको बोलते हैं क्या, विनिर्माण, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, विनिर्माण, और इसको प्राइमरी सेक्टर, प्राथमिक, ठीक है। इसका अगर उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था में योगदान देखोगे तो लगभग बारह दशमलव एक एक परसेंट, ठीक है, परसेंट सहित लिखना आपको, बारह दशमलव एक एक परसेंट। सेकेंडरी लिखो फोर्टी टू पॉइंट नाइन, मतलब forty four point nine eight percent, forty two point nine eight percent, ठीक है। और तीसरा आप लोग इसमें लिख लोगे कितना, forty two point nine two percent, forty two point nine two percent. अब इसका योगदान अगर पूछता है किसी भी केस में कि उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था में सर्वाधिक योगदान किसका है या सबसे कम किसका है इन तीनों में, ये और इसका डेटा भी देखो, ये क्वेश्चन आ चुका है, यानी आप लोगों ने देख लिया होगा इसमें कि ये क्वेश्चन आ चुका है और ये क्वेश्चन आया है, इसको 42 नहीं 44 करना है, ठीक है। ये मैं ये क्वेश्चन आ चुका है पहले पेपर में, इसको 44 करो, 44.98 सबसे ज्यादा पुलिस वाले में आया था, इसका योगदान है, आप जानते हैं। अब मैं ये बताना चाह रहा हूं कि इसका डेटा याद रखना, आप इसमें भी सबसे टॉप में कौन सा है। देखो एग्रीकल्चर क्षेत्र है तो उसमें भी टॉप होगा ना प्राथमिक, प्राथमिक क्षेत्र में सबसे ऊपर है कृषि का योगदान, मतलब जो हमारा सबसे प्राथमिक में इतना है, इसमें भी टॉप कौन है, कृषि, पशुपालन और वानिकी लिख दो, ठीक है। पहले में कृषि आएगा, फिर पशुपालन आएगा, पशुपालन, फिर फॉरेस्ट्री आएगा, ठीक है, वानिकी, तीसरा लिखो वानिकी। समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाह रहा हूं? मैं ये कहना चाह रहा हूं अर्थव्यवस्था में प्राथमिक क्षेत्र का योगदान तो कितना है अपने आप में बारह दशमलव एक एक परसेंट, तो उसमें भी टॉप कौन है, उस बारह दशमलव एक में भी सबसे ज्यादा कौन है, कृषि, फिर पशुपालन सेकंड में, और तीसरे में कौन सा, वानिकी आएगा, ठीक है। द्वितीय क्षेत्र में बच्चों विनिर्माण है, तो इसमें सबसे ज्यादा विनिर्माण, दूसरे में विद्युत गैस तथा जलापूर्ति, ठीक है। इसमें सेकंड, इस वाले में सबसे ज्यादा टॉपर कौन है, देखो टॉप किसने किए हैं, विनिर्माण, मैन्युफैक्चरिंग। विनिर्माण क्या होता है, आपने कोई चीज प्राथमिक क्षेत्र या कहीं से उत्पादित की, उसको कन्वर्ट करना है उद्योगों में ले जाके या औद्योगिक क्षेत्र में जाके, जैसे लाल मिर्च तोड़ी आपने खेत से, उसको मिर्च पाउडर बनाना है आपके और पैकिंग करके, तो वो विनिर्माण, मैन्युफैक्चरिंग, ठीक है। दूसरा इसमें आएगा विद्युत आपूर्ति प्लस जलापूर्ति, यानी जो सेकेंडरी जो सेक्टर है इसमें सेवा क्षेत्र, विद्युत गैस तथा जलापूर्ति लिखो, विद्युत गैस जलापूर्ति, ठीक है। क्या लिखोगे इसका, विद्युत गैस और जलापूर्ति तथा जलापूर्ति, इसका योगदान जलापूर्ति। और तीसरे में जो बच्चा आएगा, तीसरे में आएगा अन्य, और चौथे में आएगा निर्माण सेक्टर, अन्य और चौथे में कौन सा आएगा, निर्माण क्षेत्र। ये टॉप है, ठीक है। अगर पूछता है उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था में सर्वाधिक योगदान द्वितीय क्षेत्र का, इसमें सबसे अधिक किसका है, विनिर्माण का आ जाएगा, ठीक है। प्राथमिक क्षेत्र में सबसे ज्यादा योगदान किसका है, कृषि का। तृतीय क्षेत्र जो होता है बच्चों, जिसको सेवा क्षेत्र बोलते हैं, उसमें सबसे ज्यादा है व्यापार, होटल, जलपान गृह, ठीक है, ठीक है। इसमें क्या क्या लिखोगे टॉप में, इसमें इसके टॉप पर लिखो, टॉप में कौन कौन से लिखोगे, व्यापार सबसे ज्यादा, होटल, जलपान गृह, ये टॉप है, ठीक है। आपको सिर्फ टॉप रखना है। अगर आपसे क्वेश्चन कभी इस तरीके से पूछता है कि उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था में तृतीय क्षेत्र के योगदान में सबसे ज्यादा कौन सा तृतीय क्षेत्र है, तो सबसे आगे आएगा व्यापार, उसके बाद होटल, फिर जलपान गृह, मतलब ये पूरा एक है, ठीक है। व्यापार, होटल, जलपान गृह एक है। सेकंड लिख लो परिवहन, भंडारण और संचार प्रसारण, ठीक है, परिवहन, भंडारण व संचार। अब ये अलग अलग नहीं है, पहला ये पहला हो गया, ठीक है, ये ये कॉमा कॉमा कर दो, व्यापार, होटल और जलपान गृह, ये एक हो गया। दूसरा हो गया परिवहन, भंडारण और संचारण, परिवहन, भंडारण और संचार, ये सेकेंडरी होगा, ठीक है। मतलब ये पहला, अब देखो सिंपल सी बात है, उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था में सबसे ज्यादा योगदान पूछता है किसका होगा, द्वितीय क्षेत्र का। ये अगर द्वितीयक में भी सबसे ज्यादा पूछेगा तो विनिर्माण, प्राथमिक में सबसे ज्यादा पूछेगा कृषि, और तृतीयक में सबसे ज्यादा पूछेगा व्यापार, होटल व जलपान गृह, ठीक है, इसका सबसे ज्यादा योगदान है, ठीक है। इस तरीके से इसको समझना।
अब जो मैंने पहले भी कहा है, मेरी आत्मा कहती है कि इस बार संभावित है कि उत्तराखंड की पर कैपिटा इनकम पूछे, यानी आर्थिक सर्वे 2021-22 के अनुसार उत्तराखंड की पर कैपिटा इनकम कितनी है, प्रति व्यक्ति आय कितनी है, संभावित है। मैंने पहले भी कहा कि संभावित है, हो सकता है मैंने पहले भी शायद आपको ये बताया होगा कहीं ना कहीं पे, तो क्या पता इस बार आपसे पर कैपिटा इनकम पूछे, ठीक है। तो लिखो इस तरीके से लिखो, उत्तराखंड की 2021-22 के आधार पर पर कैपिटा इनकम यानी प्रति व्यक्ति आय बोलते हैं इसको, ठीक है, प्रति व्यक्ति आय ये कितनी निर्धारित मतलब अनुमानित है ये बच्चों एक लाख छियानवे हजार दो सौ बयासी, एक लाख छियानवे हजार दो सौ बयासी, ठीक है। ये इसकी क्या है प्रति व्यक्ति आय, और ये किस पे है, अनुमानित है प्रचलित भावों पे, ठीक है। ब्रैकेट में लिखो जो चल रहा है रेट, प्रचलित, एक तो स्थिर मूल्य होता है, एक प्रचलित भाव होते हैं, ठीक है, भाव पर ये रेट है अपने आप में एक लाख छियानवे हजार दो सौ बयासी रुपए, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। अब देखो, अब यही क्वेश्चन पेपर में आ चुका है, उत्तराखंड की आय का स्रोत, उत्तराखंड की आय का स्रोत, उत्तराखंड को जो आय होती है वो कैसे होती है, आय का स्रोत, ये क्वेश्चन पटवारी में आया। और देखो उसने क्या किया, जो पुलिस वाले एग्जाम में उसने कहां से उठाया अपना विनिर्माण वाला सेक्टर से, पटवारी के एग्जाम में कहां से उठाया, यहां से। हो सकता है कि आप पर कैपिटा इनकम पूछ दे आपसे। तो उत्तराखंड के आय का स्रोत जो है बच्चों, भारत सरकार से अनुदान 47% तक है उत्तराखंड में, ठीक है। लिखो भारत सरकार से अनुदान, भारत सरकार से अनुदान ये पहुंच गया लगभग 47% तक, 47%, ठीक है। इसके अलावा जो सेकेंडरी आता है बच्चों वो टैक्स है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है। लिखो कर, टैक्स कौन कौन से, डायरेक्ट यानी प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष, ठीक है। ये है अपने आप में 38% तक, कितना थर्टी, और अदर सोर्स, अन्य सोर्स हैं लगभग 13%। तो ये है भारत सरकार से आय का, मतलब उत्तराखंड की आय का स्रोत सबसे ज्यादा भारत सरकार से इसको मिल रहा है, ठीक है। अब जो व्यय करती है हमेशा टॉप में लगभग कई सालों से उत्तराखंड रह रहा है शिक्षा के क्षेत्र में। तो लिखो बजट में उत्तराखंड बजट व्यय में टॉप कौन कौन से, ठीक है, यानी ये ऐसे ही लिख दो शॉर्ट में, सबसे ज्यादा व्यय कहां कहां पर कर रहे हैं। एजुकेशन के सेक्टर में लगभग लगातार उत्तराखंड सरकार में 30% का क्या होता है, व्यय होता है, ठीक है। यानी शिक्षा के क्षेत्र में लगभग 300% मत कर देना बच्चों, कोई भरोसा नहीं है आप लोगों का। इसको थोड़ा सा इधर क्लोज कर देते हैं, 30% ये ज्यादा क्लोज हो गया, कहीं आप पता नहीं क्या समझ बैठोगे। 30% के आसपास यहां पर क्या है शिक्षा के क्षेत्र में व्यय है। इसके अलावा लिखो सामान्य प्रशासनिक सेवाएं यानी जो पब्लिक सर्विसेज हैं, ठीक है, उसमें 21 सामान्य प्रशासनिक सेवाएं, यहाँ पर 21% के आसपास उत्तराखंड सरकार में क्या होता है, व्यय होता है। और तीसरा चीज जो आता है बच्चों अपने आप में, वो आता है अदर सेक्टर। और अदर सेक्टर क्या है, उसमें आर्थिक गतिविधियां लिख दो सीधे सीधे, उसमें 20% के समथिंग होता है, ठीक है। लिखो आर्थिक गतिविधियां, आर्थिक गतिविधियां, ये लगभग। अब इसका डेटा नहीं पढ़ना है, इसका खाली ये पढ़ना है कि कहां कहां पर व्यय किस हिसाब, हिसाब से होता है, ये देखना है, ठीक है। अब देखो एक क्वेश्चन लिखो, सर्वाधिक बैंक की जो शाखाएं हैं देहरादून में है, सबसे कम जो है वो बागेश्वर में है, ठीक है। लिखो उत्तराखंड में सर्वाधिक बैंक की शाखाएं ये कहाँ है, देहरादून में है, ठीक है। और कम लिखो बागेश्वर में, कम कहां पर लिखोगे, बागेश्वर में लिखोगे। ये बैंक की शाखाएं हैं, ठीक है। अब बैंक शाखाएं आपको सर ये क्यों मतलब यहाँ पे ऐसा करा रहे हो, ये इसीलिए करा रहा हूं बच्चों क्योंकि बैंक शाखाएं जो होता है अपना पब्लिक फाइनेंस, लोग वित्त, लोगों को वित्तीय रूप से समावेशित करना यानी फाइनेंशियल इंक्लूजन, इस आधार के लिए बैंक का होना बहुत जरूरी होता है, ठीक। अब देखो चूंकि आर्थिक सर्वे में कुछ उत्तराखंड के इंडेक्स देखे गए, मतलब उत्तराखंड की रैंक देखी गई नीति आयोग के आधार पर। अब हम क्या सोचते हैं ना, जैसे आज अखबार में आया कि उत्तराखंड समावेशी सूचकांक में इतना आया, हमने करंट पढ़ा, करंट पढ़ा और हम 2021, 22, 23 तक पहुंच गए करंट अफेयर में, 22, 23। अब एग्जामिनर आपकी किताब में भी हो सकता है 22 23 तक पहुंच गए हो। एग्जामिनर क्या करता है, वो देखता है कि गवर्नमेंट ने लास्ट में जो सेशन में अपना आर्थिक सर्वे या कुछ भी पेश करवाया था उसमें उसने क्या क्या डेटा रिलीज किए। तो कभी कभी क्या होता है, हम पढ़ते कुछ हैं और पेपर में पुराना आता है, आपने नोट किया होगा, आप पढ़ के जा रहे हो 2022 का क्वेश्चन पूछ देता है 19-20 का, वो सरकारी आंकड़ों से उठाता है क्वेश्चन, यानी वो किसी परीक्षा वाणी या विंसर ईयर बुक यहाँ उसको इतना फुर्सत नहीं है कि वो ये पढ़े, ठीक है। वो क्या करता है, सरकार के आंकड़े निकालता है, सरकार ने क्या किया था, क्या क्या उसमें, और उसी आंकड़ों के आधार पर क्वेश्चन उठाता है, ठीक है। तो मैं कुछ आप लोग ने जो पढ़ा है, यानी कई मैंने आपको कई इंडेक्स कराए होंगे, ध्यान से सुनना करंट अफेयर में, वो तो ठीक है जो लेटेस्ट वाले। आप एक काम करो, क्योंकि आर्थिक सर्वे में आपका जो यहां पे निकले थे इंडेक्स लिखो, उत्तराखंड के विभिन्न इंडेक्स लिखो, उत्तराखंड विभिन्न इंडेक्स में, विभिन्न इंडेक्स में, ठीक है, यानी उत्तराखंड जो विभिन्न इंडेक्स में आया है वो देखते हैं हम, ठीक है। सबसे पहला लिखो हेल्थ में, हेल्थ सेक्टर में नीति आयोग ने, और ईयर भी लिखा है, ठीक है, 2019-20, 19-20 ये आया बच्चों सिक्सटीन्थ पोजीशन में, सोलहवीं रैंक में, ठीक है। 19-20 में कौन सी रैंक पे आया, सोलहवीं रैंक में, ठीक है। इसके अलावा लिखो एसडीजी यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, समावेशी विकास लक्ष्य जिसको बोलते हैं, ठीक है। लिखो एस डी जी, इसको क्या लिखोगे, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल यानी समावेशी विकास लक्ष्य, यानी समावेशी जो हमारे लक्ष्य हैं, मैंने आपको बताया था सस्टेनेबल डेवलपमेंट में कौन कौन से की पॉइंट है। ये 20-21 में तीसरे पोजीशन पे रहा था, 2020-21 में इसकी पोजीशन रही थी थर्ड, ठीक है। इसके अलावा जो बगलो, अग, बच्चों अगला आता है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, यानी लिखो ease of doing business, Ease of doing business यानी बिजनेस करने में कितनी आसानी है उत्तराखंड में, ठीक है। Ease of doing business, ease of doing business की जो रैंक है बच्चों, ये आया था 2019 में 11वीं रैंक में, ठीक है। कहां पे आया था? 2019 में, इसीलिए पुराने आंकड़े उठाता है, ठीक है। अब उसके बाद आंकड़े नहीं आए होंगे तो कहां से उठाएगा वो? 2019 में कौन से स्थान पे आया था? 11वें स्थान पे, ठीक है। अगला लिखो multi dimensional poverty index, most important कर देना, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स। अब आपको सर क्या होता है? ये होता है बच्चों बहु, अभी इसी के पे टॉपिक हमारा बहुआयामी गरीबी सूचकांक बोलते हैं इसको। ये 2021 में 15वें स्थान पे रहा था, ठीक है। लिखो 2021 में 15वें स्थान पे, फिफ्टींथ पोजीशन पे रहा था। मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स, ठीक है, यानी बहुआयामी गरीबी सूचकांक लिख दो इसको हिंदी में, बहुआयामी गरीबी सूचकांक। इसके बाद मैं आपको यही कराने वाला हूं, ठीक है। इसके बाद लिखो इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में 13वें स्थान पर रहा था। India innovation index triple I हो गया, यानी भारत नवाचार सूचकांक लिख देना इसको, ठीक है, भारत नवाचार सूचकांक लिख देना इसको हिंदी में, इंडिया इनोवेशन इंडेक्स, इसमें रहा था 13वें स्थान पे। और लास्ट लिखो डीबीटी परफॉर्मेंस, ये 13वें स्थान पे रहा था, ठीक है। और लास्ट लिखो DBT, direct benefit transfer, direct benefit transfer performance. ये जो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर है ना बच्चों, जो खातों में सीधा पैसा जा रहा है, डीबीटी योजना आपने सुना होगी, प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण, ये पांचवी रैंक पे रहा था 2020 में, 2020 में फिफ्थ रैंक पर आता। तो आपको देखो जो मैंने पहले कराए हैं वो तो ध्यान रखने हैं, बाई चांस अगर आपको पुराने आंकड़े पूछता है तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। अब आप कहोगे सर कहाँ से उठाए, ये है आर्थिक सर्वे के क्वेश्चन, मैंने नहीं उठाए बच्चों, ठीक है। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर में जो देखोगे क्या पता आपका यहाँ से कहीं ना कहीं कोई क्वेश्चन अपने आप में टपक जाए पेपर में, ठीक है। कहते नहीं टपक गया क्वेश्चन, यही हो सकता है कि टपक जाए, ठीक है, आपकी लैंग्वेज में। अब देखो इसके बाद जो बच्चों आता है, क्योंकि उस आर्थिक सर्वे में भारत की तुलना की गई, भारत के साथ उत्तराखंड की तुलना की गई बहुत से पैमानों पर, और उसमें से कई चीजें आपको ऑलरेडी आती हैं, यानी आपको मैं बता रहा हूं कि आपको पहले ही पता है, ठीक है। अब आप ऐसा करोगे, देखो कैसे लिखो, उत्तराखंड, ठीक है, उत्तराखंड ऐसे लिखोगे, सीधे सीधे मैं आपको बता रहा हूं कैसे लिखना है। उत्तराखंड लिखो, लिंगानुपात लिखो। देखो अब हर बार क्वेश्चन आता है, आपको लगता है कि इस क्वेश्चन इस किताब से पूछ जाए, इस किताब से, वो कुछ नहीं पूछता है, उसको सरकारी आंकड़े चाहिए, ठीक है। लिंगानुपात, बाल लिंगानुपात लिखो उत्तराखंड का, सेक्स रेशियो किसका, चाइल्ड का, बाल लिंगानुपात ये है 890, ठीक है। मेन मेन करा दूंगा मैं आपको। इसके अलावा लिखो प्रतिशत चाइल्ड पॉपुलेशन, यानी जो चाइल्ड पॉपुलेशन है कुल जनसंख्या में चाइल्ड यानी शिशु जनसंख्या लिखो प्रतिशत, कुल जनसंख्या में बाल यानी शिशु जनसंख्या प्रतिशत, कुल जनसंख्या में शिशु जनसंख्या प्रतिशत पूछता है तो ये कहते हैं तेरह दशमलव चार प्रतिशत, ठीक है, थर्टीन पॉइंट फोर, यानी प्रत्येक हंड्रेड में से तेरह दशमलव चार प्रतिशत बाल हैं, यहाँ पे बच्चे हैं, ठीक है, बाल मिठाई नहीं। अलग लिखो दस की वृद्धि दर डिकेड, ठीक है, दस की वृद्धि दर जो डिकेड के आधार पर है ये है बच्चों अट्ठारह दशमलव आठ, ठीक है, अट्ठारह दशमलव आठ प्रतिशत। नेक्स्ट लिखो जनघनत्व, जन घनत्व यहां से क्वेश्चन इसीलिए उठाता है, हमें लगता है कि बेसिक क्वेश्चन है यहां से उठाता है, वो कुछ नहीं, वो सरकार के आंकड़े से उठाता है, 189 है, ठीक है। अगला देखो, इसके बाद लिखो शहरी जनसंख्या का प्रतिशत कितना है यहाँ पे, ठीक है, लिखो शहरी जनसंख्या प्रतिशत, शहरी जनसंख्या प्रतिशत ये है बच्चों कितना, तीस दशमलव दो, थर्टी पॉइंट टू परसेंट। और ग्रामीण लिखो आप लोग, ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत ये लिखो सिक्स नाइन पॉइंट एट परसेंट, ठीक है। ये आपके इससे संभावित है कि क्वेश्चन आपका बन जाए, इसीलिए आपका यहाँ। अब देखो 2011 की जनगणना में ये तो आपको पढ़ना पड़ेगा ना कि सबसे ज्यादा लिंगानुपात किस जिले में है, सबसे कम, ये खुद ही पता है, सबसे अधिक और सबसे कम, नेगेटिव लिख रहा हूं, ठीक है। बाल लिंगानुपात सबसे अधिक कहाँ है, सबसे कम किसमें है, कुल जनसंख्या में शिशु जनसंख्या प्रतिशत ठीक है, दस की वृद्धि दर ठीक है, जनघनत्व सबसे ज्यादा कहाँ है, सबसे कम कहाँ है, शहरी जनसंख्या। तो ये तो एटलीस्ट आपको आपने पढ़ी ही है ना। मैं तो कोशिश कर रहा हूं कि मैं तो ये सोच रहा हूं कि इसमें से कहीं ना कहीं आपका क्वेश्चन दिख सकता है, इसीलिए क्योंकि आर्थिक सर्वे में ये नहीं बताया गया कि कहाँ पे सबसे ज्यादा सेक्स रेशियो है, कहाँ ये, मैं आपको सिर्फ और सिर्फ वही चीज देके बता रहा हूं जो आपका पेपर में आ सकता है, ठीक है। अब इसका ये मतलब नहीं यही आएगा, आपको बेसिक चीजें तो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज, बहुआयामी निर्धनता के सूचकांक लिखो आप लोग, जो मैंने अभी बताया था, ठीक है, बहुआयामी निर्धनता के सूचकांक के सूचकांक यानी इंडेक्स कौन कौन से की वो होते हैं इसमें, ठीक है। देखो पहले के समय में क्या होता था, गरीब आदमी किसको कहा जाता था, गरीबी कहा जाता था, ये बंदा पर मंथ या इसकी इनकम इतने से कम है, हजार रुपए से कम है या पांच सौ रुपए से कम है, सौ रुपए से कम पर डे कमाते तो गरीब है, मतलब उसको सिर्फ ये देखा जाता था। अब गरीबी के लिए अलग-अलग रिसर्च हुई, अलग-अलग तरीके से उस पर खोजबीन की गई। अब गरीबी सिर्फ इतनी ही नहीं रही, गरीबी अब क्या होगी, मल्टी डायमेंशनल होगी, बहुआयामी होगी, उसके एक ही आयाम नहीं है, एक ही चीज नहीं है। अब क्या हो गया, आपके पास बहुत पैसा है, बहुत पैसा, स्वास्थ्य ही सही नहीं है तो आप गरीब हो गए। आपके पास स्वास्थ्य बहुत अच्छा है, पैसा नहीं है, अनपढ़ है तो गरीब हो गए। यानी कहीं ना कहीं बहुआयामी निर्धनता के लिए जो अलग-अलग सूचकांक हैं, क्या पता क्वेश्चन ऐसे पूछ दे निम्नलिखित में से कौन से एक बहुआयामी निर्धनता के सूचकांक में सम्मिलित किया जाता है, तो वहां पे जो क्वेश्चन है इस तरीके से कभी-कभी पूछ लेता है, तो आपको हमेशा याद रखना है बहुआयामी निर्धनता के सूचकांक में पहला आता है बच्चों स्वास्थ्य। यानी आप बहुत पैसे वाले हो, आपका स्वास्थ्य ही सही नहीं है तो आप गरीब हैं, आप समझ जाना।
इसका सीधा सीधा मतलब क्या है, आपके पास बहुत पैसा है, आपका स्वास्थ्य ही सही नहीं है, आप बीमार आदमी हैं तो आप गरीब हैं। ये अब सिर्फ पैसा ही नहीं रहा, ठीक है, गरीबी के लिए। स्वास्थ्य, स्वास्थ्य में भी क्या क्या देखा जाता है, देखो इसके ब्रैकेट में लिखो, आपका पोषण का, न्यूट्रिशन का लेवल क्या है, बाल युवा मृत्यु कितनी है आपके वहां, बच्चे जो बाल युवा मृत्यु हो जा रही है, ठीक है वो। इसके अलावा मातृत्व स्वास्थ्य कैसा है, मातृत्व स्वास्थ्य कैसा है, ठीक है, बेसिकली ये आपके देखे जाते हैं स्वास्थ्य में। इसके अलावा शिक्षा, यानी आप बहुत पैसे वाले हैं, अनपढ़ हैं तो भी आप गरीब हैं, इसको कहते हैं मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी, ठीक है। शिक्षा के लेवल में क्या क्या देखोगे, स्कूलिंग के वर्ष से क्या रही आपके, स्कूलिंग में उपस्थिति क्या रही, ये सब देखे जाएंगे, ठीक है। स्कूलिंग कितने वर्ष से आपने स्कूलिंग की और स्कूलिंग में आपकी उपस्थिति क्या रही, स्कूलिंग प्रेजेंस, ठीक है, स्कूलिंग उपस्थिति लिख दो ऐसे ही, आपको तो संबंध से मतलब है, ठीक है। पता लगा बहुत पैसे वाले हो, अनपढ़ हो तो गरीब हो गए, ठीक है। इसीलिए कहते हैं बच्चों पढ़ा लिखा होना बहुत जरूरी है, ठीक है। सबसे बेसिक चीज इंसान के जीवन में क्या है, एक स्वास्थ्य, एक शिक्षा। अगर आपका स्वास्थ्य सही है, अगर आप अपने फिटनेस पे, अपने स्वास्थ्य पे ध्यान देते हैं, दूसरा आप अपनी एजुकेशन पे ध्यान देते हैं, तो आप गरीब नहीं है, बेसिकली चीज, ठीक है। वरना कितना कमा लो, कुछ कर लो, शरीर ही सही नहीं है तो क्या कर लोगे। बहुत पैसा कमा लिया, पढ़े लिखे ही नहीं हो तो क्या कर लोगे, कोई भी बेवकूफ बना देगा, ठीक है। तो ज्ञान तो एक ऐसी चीज है ना बच्चों, ज्ञान देखो ये सही है तो ये अपने आप में आप लाओगे, ये भी आपके पास है, ये भी आपके पास है, तो पैसा कमाना कौन सी बड़ी बात है यार, ब्रेन होना चाहिए इंसान का, माइंड होना चाहिए उसके पास, ठीक है। तीसरा बच्चों जीवन स्तर, यानी लाइफ का स्टाइल क्या है आपका, जीवन स्तर, लाइफ स्टाइल। अब जीवन स्तर में क्या क्या काउंट करोगे आप, आपके घर में बिजली है या नहीं है, यानी आप सीधे सीधे लोगों बिजली है, स्वच्छ कुकिंग ईंधन है, पेयजल है, पक्का आवास है, शौचालय है, बैंक खाता है, संपत्ति धारण की क्षमता, यानी जीवन स्तर में सात इंडिकेटर हैं, सात मानक। कौन कौन से होंगे सात मानक के अंदर मैंने क्या क्या बताया आपको। एक तो आप कितना मतलब आपका जीवन स्तर है पेयजल, यानी स्वच्छ पेयजल, इसमें लिख लो आप लोग बिजली, स्वच्छ बिजली मिल रही नहीं आपको, ठीक है, बिजली, स्वच्छ ईंधन, खाना पकाने के लिए ईंधन वगैरह है नहीं है, स्वच्छ ईंधन, ठीक है। पेयजल लिखो, स्वच्छ होगा, ठीक है, पेयजल, आप पेयजल मतलब स्वच्छ पेयजल, शौचालय है या नहीं है, शौचालय, ठीक है, संपत्ति धारण है नहीं है, संपत्ति धारण, बैंक खाता, बैंक खाता, ठीक है, यानी आपके पास पक्का मकान, एक और लिख दो पक्का मकान, पक्का मकान जिसमें सतत नो चूहे, ठीक है, पक्का मकान। बेसिकली ये आपको ये नहीं देखना है, आपको मैंने ऐसे ही बता दिया, एक दो तीन चार पांच छह सात हो गए, तो आपका बहुआयामी निर्धनता सूचकांक में ये मानक रखे जाते हैं, ठीक है, तीन, यानी स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर अगर आपका सही है, ये चीजें आपके पास सही हैं तो आप गरीब नहीं है, और इनमें से कुछ भी डाउन है तो इसका मतलब सीधे सीधे क्या है, गरीब इंसान है, ठीक है।
अब देखना आपको ये पता होना चाहिए बच्चों कि बहुआयामी निर्धनता हेतु जो प्रमुख मापक है कैसे, इसके लिए एक मेथड अपनाई जाती है बच्चों, head count ratio. Head count ratio का मतलब आपके हेड गिने जाएंगे, उसमें टोटल जनसंख्या में देखा जाएगा कि ये कितने गरीब इंसान है, उसको बोलते हैं हेड काउंट रेशियो। वो हमने मैथमेटिकल चीज है, वो वो पढ़नी नहीं है, ठीक है। हमें तो खाली एक फैक्ट चाहिए कि हमें एक हल्की फुल्की समझ चाहिए कि कैसे इससे क्वेश्चन पूछ सकता है। तो हेड काउंट रेशियो का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, लिखो हेड काउंट रेशियो, ठीक है, हेड काउंट रेशियो यानी हेड काउंट रेशियो, इसका प्रयोग किया जाता है बहुआयामी गरीबी मापन हेतु। लिखो मल्टी डायमेंशनल पोवर्टी मापन हेतु, लिखो मल्टी डायमेंशनल मापन हेतु, ठीक है। अब उत्तराखंड की इसी आधार पे जो रैंक आई थी, उत्तराखंड कौन सी पोजीशन पे बताया था मैंने अभी आपको, फिफ्टींथ पोजीशन पे, यही है वो मल्टी डायमेंशनल पोवर्टी। जो उत्तराखंड की जो रैंक आई थी बच्चों कौन सी आई थी, पंद्रहवें नंबर की आई थी, इसीलिए मैंने आपको कहा था कि ये आपको देख में देखना है, ठीक है। मल्टी डायमेंशनल में उत्तराखंड की रैंक कौन सी आई है, पंद्रहवीं आई है, ठीक है। अब उत्तराखंड देखो इस रैंक में जो लेटेस्ट हुई थी उत्तराखंड फिफ्टींथ पोजीशन पे था, ठीक है। किस पे था उत्तराखंड, फिफ्टींथ पोजीशन पे। अब आपको इसको कैसे समझना है ये आपको देखना है, ठीक है। देखो अब देखो जब आप बहुआयामी निर्धनता सूचकांक समझ गए तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग देखते हैं इसमें सबसे ज्यादा कहां बहुआयामी गरीबी है, यानी जो एच मैंने आपको बताया ना हेड काउंटर रेशियो कुछ नहीं है बच्चों, टोटल जनसंख्या में गरीब लोगों की संख्या देख ली जाती है तो उसका रेशियो निकाला जाता है, वो आपको यहां देखने की जरूरत है ही नहीं। हमें देखो अब लिखो जो हेड काउंट रेशियो, ठीक है, मैंने एचसीआर लिखा, हेड काउंटर रेशियो जो मैंने आपको बताया था एचसीआर, इसके आधार पर सबसे ज्यादा गरीब कहां है, एचसीआर के आधार पर, के आधार पर सर्वाधिक सर्वाधिक मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी लिखो अल्मोड़ा में है, ठीक है। इसके आधार पर खाली खाली इसको अगर पकड़ेगा तो अल्मोड़ा में हेड काउंटर रेशियो देखोगे तो सबसे ज्यादा गरीब कहां पर है, अल्मोड़ा में है, ये ध्यान रखना आप लोग। और सबसे जो कम है यानी इसके आधार पर वो है चंपावत में, तो वो तो सब छोड़ दो। अब एचसीआर के आधार पर सर्वाधिक मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी पूछता है आपसे किस जिले में है, तो आप सीधे सीधे बताओगे क्या अल्मोड़ा जिले में है, ठीक है। अब देखना आपको एक चीज बताता हूं, अब ये दो चीजें होती हैं। अब एक तो हेड काउंटर रेशियो होता है बच्चों, एक देखा जाता है कि गरीबी में भी कितना गरीब है, कितनी गहनता है, कितनी ज्यादा इंटेंसिटी है उसको। और ये आप सिंपल सी बात सोचो, देखो मैं बताता हूं, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी जब निकाली जाती है, बहुआयामी गरीबी, उसके लिए दो मानक हैं। एक तो हेड काउंटर रेशियो देखा जाएगा, टोटल जनसंख्या में गरीब जनसंख्या कितनी है जो गरीबी के नीचे है, इनटू कर दिया जाएगा, ये परसेंट में होता है, ठीक है। ये एचसीआर का परसेंट कितना है इंटू कर दिया जाएगा उसको किससे, गरीबी में भी कितनी गहनता है, इंटेंसिटी ऑफ पॉवर्टी, यानी, यानी कितनी तीव्रता है, इंटेंसिटी ऑफ पॉवर्टी का परसेंट, इसको निकाला जाता है, ऐसे निकलती है बेसिकली, ठीक है। अब आपको ये कैसे निकलता है, क्या निकलता है, वो सब छोड़ दो। ये इसके अगर खाली ये देखोगे तो इसके आधार पे अल्मोड़ा है, लेकिन अगर आप टोटल ओवरऑल काउंट करोगे इसके आधार पे, इसके आधार पे लिखो, आप सबसे ज्यादा लिखो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी, इसके आधार पे, ठीक है, सर्वाधिक है हरिद्वार में, सर्वाधिक कहां है, हरिद्वार में है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी, ध्यान रखना। और सबसे कम है बच्चों अपने आप में देहरादून, पौड़ी और नैनीताल में, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट वाइज कम कहां लिखोगे, देहरादून, पौड़ी, नैनीताल, पौड़ी और नैनीताल, तीन जगह है, ठीक है, देहरादून, पौड़ी और नैनीताल। और सबसे ज्यादा है हरिद्वार, उत्तरकाशी और यूएस नगर, ठीक है, लिखो हरिद्वार, पहले ही आपको याद रखना है, बाकी कुछ नहीं करना, उत्तरकाशी, हरिद्वार, उत्तरकाशी और यूएस नगर, ठीक है, हरिद्वार, उत्तरकाशी और यूएस नगर में इसमें सबसे ज्यादा अपने आप में क्या है बच्चों, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी है, ठीक है। और इसमें भी देखो एक ग्रामीण इलाका होता है, एक नगरीय इलाका होता है। ग्रामीण में सबसे ज्यादा है हरिद्वार में, नगरी में सबसे ज्यादा है चंपावत में, ठीक है। ग्रामीण में लिखो, ग्रामीण इलाके में सबसे ज्यादा हरिद्वार में लिखो गरीबी, ठीक है, मल्टी डायमेंशनल गरीबी। और नगरी में सबसे ज्यादा लिखोगे चंपावत में, नगरीय क्षेत्र में कहें चंपावत में। इतने से आपका काम बन जाएगा। यानी आपको पूछता है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी के आधार पे सबसे ज्यादा एच आर एच सी आर यानी हेड काउंटर रेशियो के आधार पर सर्वाधिक ये गरीबी अल्मोड़ा। ओवरऑल पूछता है सर्वाधिक गरीब है हरिद्वार में, सबसे कम कहाँ है देहरादून में है। उत्तराखंड की ओवरऑल रैंक कौन सी आई है, फिफ्टींथ आई, आपको ये भी पता होना चाहिए, ठीक है। नगरीय क्षेत्र मैंने आपको बता दिया चंपावत, और ग्रामीण क्षेत्र मैंने बता दिया हरिद्वार, ठीक है। अब जो ज्यादा है तो कम भी तो देखना पड़ेगा, कम वही होगा बच्चों जहां देहरादून है, बाकी कम ज्यादा सब ऐसी है, ऐसी चल जाएगा, इतने से आपका काम चल जाएगा, ठीक है। अब देखो सतत विकास लक्ष्य में टॉप में किसने किया, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल था आपका, मैंने अभी बताया। एक और एक दो फैक्टर लिखो, सतत विकास लक्ष्य 2020-21, सतत विकास लक्ष्य 2020-21, सस्टेनेबल डेवलपमेंट टारगेट 2020-21, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल एसडीजी लिखो या सतत विकास लक्ष्य लिखो, ठीक है, एसडीजी 2020-21। इसमें रहा बच्चों जो सबसे अच्छा प्रदर्शन किया था टॉप बागेश्वर ने किया था, ठीक है। अब सतत विकास लक्ष्य के कई हैं, गरीबी मिटाना, शिक्षा, ये वो मैंने बताया था आपको। और लास्ट कौन रहा था इसमें सबसे अंतिम स्थान पे सतत विकास लक्ष्य को प्राप्त करने में, ये रहा था बच्चों हरिद्वार, ठीक है। अंतिम कौन रहा था, हरिद्वार रहा था, ठीक है, हरिद्वार रहा था एसडीजी के रैंक में। अब लास्ट के दो चार क्वेश्चन और लिखो। खाद्य, राज्य खाद्य आयोग कहाँ है, देहरादून में, आपको पता ही होगा ये राज्य खाद्य आयोग लिखो, राज्य खाद्य आयोग देहरादून में, ठीक है। पहला फैक्टर आपको आना चाहिए, क्रॉपिंग पैटर्न लिखो उत्तराखंड का, क्रॉपिंग पैटर्न, ठीक है। और किसके आधार पे 2000 जो अपने आप में है 19-20, तो इसमें चेंज आता नहीं है बच्चों, बहुत रेयरली चेंज आता है। सबसे ज्यादा भाग पे गेहूं, यानी इसका मतलब गेहूं क्या है, यहाँ की मुख्य फसल है, 30%। धान कितने परसेंट पे, 25%, ठीक है। उसके बाद सेकंड में तीसरे पे लिखो आप लोग मंडुआ, चौथे पे लिखो गन्ना, दोनों 9-9% है, ठीक है। मंडुआ 9% और गन्ना 9%, ठीक है। ये क्रॉपिंग पैटर्न है। तो उत्तराखंड का प्रमुख फसल पूछता है आपसे, खाद्य फसल, तो आपकी क्या हो जाएगी, गेहूं हो जाएगी, ठीक है। फलों में देखो, ऐसे लिखो, ऐसे लिखो, सर्वाधिक क्षेत्र किसमें, हेक्टेयर में, सर्वाधिक क्षेत्र हेक्टेयर में। किस किस चीज में आपको बता रहा हूं, फल, सब्जी, मसाला, पुष्प लिख लो आप। फल, सब्जी, मसाला, पुष्प। फल में सबसे ज्यादा कहाँ है, सब्जी में कहाँ है, मसाला में कहाँ है, और मसामा हो गई, मसाला लिखो, और लास्ट में पुष्प लिख दो, ठीक है, फूल में। अब देखो फल में सबसे ज्यादा जो अपने आप में क्षेत्र आता है बच्चों, हेक्टेयर जो खेती होती है सबसे ज्यादा, वो होती है अपने आप में कहाँ पे, नैनीताल में, और सब्जी में उत्तरकाशी, मसाला में देहरादून, और उसमें पुष्प में हरिद्वार। तो फल में लिखो नैनीताल, पूरा रामगढ़, भवाली, पूरा फल ही फल होता है, मुक्तेश्वर वगैरह, ठीक है। सब्जी में कहाँ, उत्तरकाशी। अब उत्तरकाशी वाले बताएंगे कि उत्तरकाशी में बहुत ज्यादा क्षेत्र में सब्जियां उगाई जाती हैं, जो भी उत्तरकाशी के छात्र होंगे कमेंट कर देना, ठीक है। मसाला में देहरादून, यानी ये टॉप में नहीं है लेकिन ये सबसे ज्यादा भाग पे यहाँ पे उगाई जाती है। पुष्प में हरिद्वार, पुष्प कहाँ पे उगाए जाते हैं सबसे ज्यादा, हरिद्वार में इसकी खेती होती है, ठीक है। और लास्ट देखो हिमालयन मेगा फूड पार्क कहाँ पे स्थापित किया गया है, ये किया गया महुआ खेड़ा काशीपुर में, Himalayan food park, Himalayan food park, ठीक है, हिमालयन फूड पार्क लिखो, हिमालयन फूड पार्क कहाँ पे, mega food park, Himalayan mega food park लिखो, Himalayan mega food park Mahua Kheda Kashipur पर, महुआ खेड़ा काशीपुर में इसको स्टैब्लिश किया गया है, ठीक है। ये था बच्चों सरकारी आंकड़ों पर आधारित द्वितीय क्लास, सेकंड क्लास। उम्मीद करता हूं कि मैं आप लोगों को ये आ, मतलब थोड़ा सा हेल्प करेगा अगर ऐसे क्वेश्चन आ गए तो, वरना आप खुद ही सोचो आप पढ़ के आ रहे हो और आप थे कहाँ पे, ठीक है। तो कभी भी याद रखना, कोई भी एग्जाम हो, सरकार के आंकड़ों से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, न भी पूछे तो आपके लिए हमेशा के लिए काम आने वाली चीज है। कहीं ना कहीं आपको ऐसी जगह क्वेश्चन टकराएंगे जहां उम्मीद जरूरी थोड़ा ना पटवारी में आए या फॉरेस्ट गार्ड या कहीं सहायक में आए, लेकिन लाइफ में आपको कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं ये सेशन आपको समझ आया होगा। फिर मिलते हैं अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.